आज हम बनाएंगे मेथी से बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। आप इसे मिनटों में बना सकते हो और इसे एक हफ्ते के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने सौ ग्राम मेथी को अच्छे से धो करके साफ़ कर ली हूँ और आप देख सकते हैं मेथी हमारा एकदम ताज़ा और फ्रेश है। और अब हम चाकू या नाइफ से मेथी को बीच में से कट कर लेंगे और अब हम इसके बहुत ही बिल्कुल बारीक या महीन काट लेंगे। आपसे जितना बारीक हो सके आप इसे इस तरीके से कट कर लें या फिर आप इसे चॉपर से भी अच्छे से चॉप कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं मैं इसे नाइफ से ही बहुत ही महीन और बारीक काट ली हूँ। आप इसकी जगह मेथी को रफली कट करके इसे दो से तीन मिनट के लिए गर्म पानी में बॉईल भी कर सकते हैं, उससे भी आपका काम बहुत ही आसान हो जाएगा। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने मेथी को बिल्कुल महीन कट कर ली हूँ। और अब हम इसे एक बर्तन लेंगे और बर्तन में सारे कटे हुए मेथी को डालेंगे। और अब हम इसमें एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। और आप देख सकते हैं प्याज को भी यहाँ मैंने बिल्कुल महीन काटी हूँ। अगर आप खाते हैं तो आप इसमें डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें कटे हुए हरी मिर्च डालेंगे। आप चाहे तो हरी मिर्च को ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें स्वाद अनुसार हाफ टी स्पून नमक डालेंगे और इन सभी इंग्रेडिएंट को नमक के साथ अच्छे से मिक्स करके हम इसे पाँच से छः मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे, जिससे होगा क्या कि सारी सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी और ये गल भी जाएगी। और आप देख सकते हैं पाँच से छः मिनट हो गए हैं। मेथी में हम गेहूं का आटा डालेंगे। यहाँ मैंने डेढ़ कप आटा ली हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और अब हम इसमें दो चम्मच बेसन ऐड करेंगे। बेसन ऐड करने से आपका नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और अब हम आटे और बेसन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें एक टीस्पून या एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक डालेंगे। नाश्ते को और भी ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बनाने के लिए हम इसमें हाफ टी स्पून भुना हुआ जीरे का पाउडर ऐड करेंगे और इसमें हाफ टी स्पून या आधे चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और एक टीस्पून या एक चम्मच वाइट तिल या सफ़ेद तिल डालेंगे। और इसमें फ्लेवर के लिए हम इसमें हाफ टी स्पून या आधी चम्मच अजवाइन डालेंगे।
और अब हमारा नाश्ता बिल्कुल सॉफ्ट बने, इसके लिए हम इसमें दो चम्मच घर का बना फ्रेश दही डालेंगे। अब हम इसमें half teaspoon garlic paste add करेंगे। आप चाहे तो बारीक कटे हुए लहसुन भी डाल सकते हैं। और अब हम साफ हाथ से इन सभी इंग्रेडिएंट को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि मेथी में हमने पहले से नमक डाल रखा था तो मेथी पानी छोड़ा है, तो हम उसी पानी से आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं आटा हमारा बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका एक सॉफ्ट आटा गूंद लेंगे या डो बना लेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसका सॉफ्ट आटा गूंद के तैयार कर ली हूँ। डो में हम एक चम्मच तेल डालेंगे। यहाँ मैंने अनफ्लेवर कुकिंग ऑयल का यूज़ की हूँ, आप ऑयल की जगह घी या बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम तेल को अच्छे से आटे में गूंद लेंगे या नाश्ते के लिए आटा हमारा अच्छे से लग गया है। हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक के रखेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं डो हमारा अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम इसके छोटे-छोटे इस तरीके से लोई तोड़ लेंगे। मेथी हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है और विंटर चल रही है तो बाज़ार में बहुत ही ताज़ी ताज़ी और हरी मेथी आ रही है, तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और आप इसे लंच बॉक्स में भी बना करके बच्चों को दे सकते हैं। और अब हम एक लोई लेंगे और इसे चकले के ऊपर अच्छे से राउंड शेप में करते हुए इसका एक पेड़ा बना लेंगे। और अब हम इसके ऊपर सूखा आटा डालेंगे और इसे हल्के हाथों से इस तरीके से दबा लेंगे। और आप देख सकते हैं डो का पेड़ा बनके तैयार हो गया है। तो अब हम इसे बेलन से हल्के हाथों से अच्छे से बेल लेंगे। आप इसे बिल्कुल रोटी या चपाती जिस तरीके से बनाते हैं आप उस तरीके से इसे पतला बेलें। और आप देख सकते हैं ये कितना इजीली यहाँ मैंने इसे बेल ली हूँ और आप देख सकते हैं ये हमारा बिल्कुल चपाती के शेप में यहाँ मैंने इसे बहुत ही बढ़िया और पतला बेला है। तो इस तरीके से आप इसे जितना पतला हो सके उतना आप पतला इसे बेलें, इससे ज़्यादा ना बेलें, नहीं तो आपके पराठे या चपाती इस तरीके से फट भी सकती है। और अब यहाँ मैंने एक तवा गर्म होने के लिए रख दी थी। तवा पे हम मेथी वाला रोटी डालेंगे और गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे। और अब हम इसे हाई फ्लेम पे अच्छे से पलटते हुए सेक लेंगे। और आप देख सकते हैं पराठा हमारा एक तरफ से सिक गया है। इस टाइम पे गैस का फ्लेम यहाँ मैंने मीडियम रखी हूँ। और अब हम पराठे के एक साइड पे घी लगा लेंगे। यहाँ मैंने घी का यूज़ किया, आप चाहे तो बटर या ऑलिव ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। घी लगाकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे पराठा हमारा अच्छे से सिकेगी। और अब हम सेम तरीके से दूसरे तरफ भी घी लगा लेंगे और घी लगा करके हम इसे भी अच्छे से दबाते हुए अच्छे से सेकेंगे, जिससे पराठा हमारा दोनों तरफ से सुनहरा या गोल्डन कलर का अच्छे से सिक जाएगी। और आप देख सकते हैं एक तरफ से इसमें बहुत ही बढ़िया और सुनहरा कलर आ गई है। और सेम तरीके से हम यहाँ पलट करके इसे दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। और अब हम पराठे को प्लेट में निकाल लेंगे और सेम तरीके से हम गरम तवा के ऊपर दूसरा पराठा डालेंगे और इसे भी अच्छे से हम सेक लेंगे। और आप देख सकते हैं सेम तरीके से यहाँ मैंने सारे पराठे बना के तैयार कर ली हूँ। यहाँ मैंने इसे सॉस के साथ सर्व की हूँ। आप इसे सॉस, चटनी या ऐसे ही खाएं, ये खाने में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट होते हैं। और आप देख सकते हैं पराठा हमारा एकदम सॉफ्ट बना है। यहाँ मैंने इसे अच्छे से मचोड़ दिया था लेकिन फिर भी ये बिल्कुल नहीं टूटा है। और अब मैं आपको इसे तोड़ के दिखा रही हूँ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगते हैं। तो इस तरीके से आप गुजराती थेपला या मेथी का पराठा विंटर पे घर पे नाश्ते में ज़रूर बनाएं। और आप इसे एक से दो दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। मिलती हूँ मैं आप सभी के साथ एक और नए रेसिपी में। और इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक और एक्सपीरियंस मेरे साथ जरूर।